So, Hello and Welcome Guys, तो कैसे हैं आप सबी लोग और वेलकम बाक टो अनौदर वीडियो एंड आज के सोड़ों के इंदर यापर हम लोग बात करने वाले हैं इंडस गेम के बारे में कि आप पर जो इंडस गेम है उससे एलेटेट कुछ इंफॉर्मिशन क्यों नहीं आ रहे हैं सो जली स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो सो फेस्ट फॉल बात कर लेते हैं अम लोग इंडस गेम के बारे में कि आप इससे रेलेटेट कुछ न्यू इंफॉर्मिशन क्यों नहीं आ रही है अगर आप लोग उसको चेकाउट कर सकते हैं लिंक में डिस्क्रिप्शन वाक्स में दे दूँगा अब बात कर लेते हैं कि इसके बात क्या चीज़े आई हैं अभी तक यहाँ पर हम लोग को सिर्फ याँ पर टू करेक्टर्स देखने के लिए मिल चुके हैं यहाँ पर मैंने और भी कई साही चीज़े आप लोग के साथ सेर करी हैं इसकी स्टोरी से एलेटेड और भी सभी चीज़े वो आप लोग चेकाउट कर लीजेगा आप बात के लिए थे कि यह गेम आप लोग को कब तक देखने के लिए मिलेगा इन क्लोस बीटा या फिर ओपन बीटा और ट्रिलर्स देखने के लिए मिलेंगे अभी एक दो मंस के बाद आप लोग को टीजर्स वगरे देखने के लिए मिलना स्टार्ट हो जाएंगे अप लोग को थोड़ा वेट करना पड़ेगा अरावन आप अपर अभी 3-4 मंस के बाद ही अम लोग को काफी सारी चीज़े देखने के लिए मिलेंगी मेंबी में ट्रेलर जो है और जो प्राइवेट गेम टेस्टिंग्स हैं वो सबी चीज़े स्टार्ट हो जाएंगी क्योंकि अभी जो गेम है वो अभी अंडर डेवलोपेंट में है और अभी गेम में जो है वो इंटर्नल टेस्टिंग्स वगरा ही चल रहे हैं अगर और कुछ इंफॉर्मिशन आती है तो वो भी मैं आप लोग के साथ सेयर करूंगा अब बात कहलेते हैं नेट्फ्लिक्स के नियू एफपेस गेम के बारे में तो आप लोग तो जानते होंगे नेट्फ्लिक्स ने भी यहाँ पर गेमिंग में कदम बढ़ा दिये यहाँ नेट्फ्लिक्स जो आप लोग वो आपने पर गेमर के लियो आ होगा और यहाँ पने यहाँ पर रहा है जो कि आप लोग को इन फ्यूचर देखने के लिए मिलने वाले हैं पेर नेट्फरीक्स में हम लोग कुछ ही समय बात और पॉपलर टाइटल अधर नेट्फरीक्स पे कैसि मोबाइल के बारे में युबी जोटों गूबने सक्सेल पर रहे हैं ये गेम जो है PC and Consoles पे काफी popular रहा है इसलिए अब ये जो गेम है वो mobile पे आने वाला है और इससे इलेटे ट्रेलर या फिर कुछ बड़ी announcement हम लोग को देखने के लिए मिल सकती है अभी तो यहाँ पर Ubisoft में Area F2 गेम को भी आपर जो है वो क्लोज कर दिया है जो की काफियत तक Rainbow Six Seas से ही similar था तो नेच्ट मन्थ में हम लोग को यहाँ पर इस गेम से एलेटेट कुछ official announcement या बड़ी announcement जिसको media coverage मिलने वाली है और वो हम लोग को देखने के लिए मिलेगी और उसके बाद यहाँ पर जो है official game जो है वो हम लोग को 2023 में खेलने के लिए मिलेगा अब पिछले साल से यहाँ पर Ubisoft & Tencent की जो partner company है वी गेम दोनों ही यहाँ पर जो है मिल करके वर्क कर रहे हैं इस game के उपर and according to its roadmap यह game हम लोग को देखने के लिए मिलेगा next year and हम लोग को next one देखने के लिए मिल सकता है एक announcement teaser इससे related so आप लोग Rainbow Six Siege mobile के लिए excited है या फिर नई comment section में जरूर बताइएगा so मैं मिलता हूँ आप लोग को next video में and ऐसी gaming information के लिए चैनल को subscribe करके रखिएगा and मैं मिलता हूँ next video में next game के साथ